ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास आए जी properties and stability of emulsion. Property और स्टेबिलिटी ऑफ इमल्शन के अंदर जनरली हम लोगों ने देखना होता है कि हमारा जो इमल्शन है वो स्टेबल है या नहीं है। स्टेबिलिटी के अंदर हमारे पास टेम्परेचर सेंसिटिविटी भी आती है, हमारे पास विस्कोसिटी की डिटर्मिनेशन भी आती है, हमारे पास इंटरनल फेज़ का पार्टिकल साइज़ कितना है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर ऑयल ग्लोब्यूल इंटरनल फेज़ के अंदर आपको नज़र आएंगे, अक्सर आप इमल्शन बना के मेरे पास कि नहीं बेटा इसमें ऑयल ग्लोब्यूल कि वो ऑयल ग्लोब्यूल एमल्सीफाई नहीं हुए, अभी तो आपने ताज़ी ताज़ी एजिटेशन की है इस वजह से वो सेपरेट हैं, लेकिन जैसे ही आप उसको थोड़ा टाइम देंगे तो ये ऑयल ग्लोब्यूल आपस में मिलना शुरू हो जाएंगे, और जैसे ही आपस में मिलेंगे तो ये एडी बना देंगे। जब ये एडी बनाएंगे तो क्वांटिटी ऑफ एडी जैसे जैसे बढ़ेगी फेज़ इन्वर्जन हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए बड़ा ज़रूरी है प्रॉपर्टी ऑफ इमल्शन को यहाँ पे देखना। तो यहाँ वो कहता है जी type of emulsion depends on some extent on phase to volume ratio. The higher the fraction of one phase the greater the likelihood to form it as external phase. हमें ये पता है कि एक फेज़ की क्वांटिटी जैसे जैसे ज़्यादा होती जाएगी वैसे वैसे उसके एक्सटर्नल फेज़ बनने के चांसेस बढ़ते जाते हैं। However it is possible for internal phase of an emulsion phase to occupy up to 74% of the total emulsion and still remain stable. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अब इस पर आप लोग मेरे से लड़ाई भी करेंगे सर ये अब आपने तो पूरी कहानी बदल दी है। आज तक हमने इमल्शन के बारे में ये पढ़ा है कि जी जो इंटरनल फेज़ है वो 50% से ज़्यादा नहीं हो सकता, यही पढ़ा आप लोगों ने। यहाँ पे वो बुक में लिखता है कि जी internal phase could occupy as much as 74% of the total volume of the emulsion. अच्छा, अब हमारे नज़दीक एक्सटर्नल फेज़ वो होता है जिसकी क्वांटिटी इमल्शन में ज़्यादा हो जाए, ठीक है, आज तक हमने ये पढ़ा है। अब यहाँ आके वो कॉन्सेप्ट भी हमारा जो है ख़राब हो गया। तो इन शॉर्ट मैं को समअप करूँगा बिकॉज यहाँ पे भी हम क्रॉस क्वेश्चनिंग नहीं कर सकते, लेकिन मैं आपके लिए समअप करता हूँ उसको कि हम लोग ऑयल इन वाटर इमल्शन बना रहे थे, हमने वो इमल्सीफायर यूज़ किया जो ऑयल इन वाटर इमल्शन ही बनाता है। अब आप क्वांटिटी ऑफ ऑयल बढ़ाते जा रहे हैं और आप 74% तक ले गए हैं उसको, मीन 74% ऑयल हो गया और 26% वाटर हो गया। आपको साथ ही साथ कंसंट्रेशन ऑफ the emulsifier को भी बढ़ाना पड़ेगा कि वो बांध के रखेगी। अब जब हम ये कह रहे हैं कि 74% तक हम लोग जा सकते हैं, इट डजेंट मीन कि 74% तक हमने जाना है, ठीक है। ये सम केसेस में ये होता है कि आपको क्वांटिटी ऑफ ऑयल को या क्वांटिटी ऑफ इंटरनल फेज को बढ़ाना पड़ता है due to certain inappropriate reasons. तो ये देखा गया है कि 74% तक बनाया जा सकता है by the addition of appropriate emulsifier. मैं ये नहीं कह रहा कि इतना बनाना है, ठीक है। जनरली 40% तक हम लोग बनाते हैं, 40% इंटरनल फेज होता है, 60% एक्सटर्नल फेज होता है। लेकिन अगर किसी का बहुत ही कोई मसला है, कोई आ गया कि आपको क्वान्टिटी बढ़ानी है, तो you can go as You may से एज आप इंक्रीज़ कर सकते हैं टू सेवेंटी फोर परसेंट तक, ठीक है। और देखा गया कि इमल्शन स्टेबल रहा है, ठीक। तो इंक्रीज विस्कोसिटी ऑफ इमल्शन, ये भी कंसिस्टेंसी ऑफ इमल्शन को बढ़ाता है। Increase fraction volume of internal phase, decrease particle size of internal phase, increase emulsifying agent, addition of hydrophobic emulsifying agent to the oil phase of the emulsion. तो ये पांच पैरामीटर्स हैं जो स्टेबिलिटी या कंसिस्टेंसी ऑफ द इमल्शन को बढ़ाते हैं। पहला है तो increase the viscosity of the emulsion, means continuous phase की कंसंट्रेशन बढ़ाना। दूसरा है increase fraction volume of the internal phase, ठीक है। तीसरा है decrease the particle size of the internal phase. चौथा है addition of increase amounts of emulsifying agent, और पांचवा है addition of hydrophobic emulsifier to the oil phase of the emulsion. तो अगर आपने लिपोफिलिक हाइड्रोफिलिक इमल्सिफायर ऐड किया है तो साथ में आप लिपोफिलिक इमल्सिफायर भी ऐड करेंगे, वो भी ultimately consistency of the emulsion को बढ़ाएगा, ठीक है जी। ये होती है अपवर्ड क्रीमिंग भी होती है और डाउनवर्ड क्रीमिंग भी होती है। क्रीमिंग चाहे अपवर्ड हो या डाउनवर्ड हो, ये इमल्शन की स्टेबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन मार्क होता है, ठीक है। This tells that the product is not homogeneous and can lead to poor content uniformity. So either your creaming is upward or your creaming is downward. Stability of emulsion के केस में हमारे पास जो है क्रीमिंग का मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि आइदर ड्रॉपलेट्स जो हैं वो अपवर्ड शिफ्ट हो जाते हैं या ड्रॉपलेट्स जो हैं वो डाउनवर्ड शिफ्ट हो जाते हैं और अल्टीमेटली हमारा प्रोडक्ट जो है वो होमोजीनियस नहीं रहता और सिस्टम जो है वो फेज़ इन्वर्जन की तरफ मूव करता है। तो ये आ, अब क्वेश्चन ये है कि क्रीमिंग को हम लोग कैसे मिनिमाइज़ कर सकते हैं। तो जनरली दो मेथड्स हैं, एक ही मेथड है क्रीमिंग को करने का कि आप शेकिंग करें। Creaming can be minimized by shaking and droplet disperse immediately. Decreased droplet size will lead to decreased creaming. Increased viscosity of the system will decrease the creaming of the external phase. दो मेथड्स हैं। पहला है आप इतनी हाई एनर्जी इमल्सिफिकेशन करें कि जो इंटरनल फेज़ है उसका ड्रॉपलेट इतना छोटा हो जाए कि वो आपस में मिल ही ना सके, नंबर वन। और number two, you can increase the viscosity of the system to that extent कि अपवर्ड या डाउनवर्ड मूवमेंट ऑफ पार्टिकल ना हो सके, क्रीमिंग ना अपवर्ड हो ना डाउनवर्ड हो, तो इससे आप क्रीमिंग से बच सकते हैं। फिर नेक्स्ट जो है हमारे पास वो एग्रीगेट्स हैं। एग्रीगेट्स जो हैं particles come together and behave like a single unit, ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। एग्रीगेट्स में पार्टिकल, इंडिविजुअल पार्टिकल, मैं बोर्ड पे बहुत बार आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि इंडिविजुअल पार्टिकल्स जो होते हैं वो आपस में जुड़ जाते हैं लेकिन उनकी बाउंड्रीज जो हैं वो इंटैक्ट रहती हैं, ठीक है। तो एग्रीगेट्स के केस में particle come together, behave like a single unit but do not fuse. These due to large in size tend to cream faster and further provoke physical instability.
नेक्स्ट हमारे पास जो है एग्रीगेशन के केस के अंदर ये भी एक फ़िज़िकल इंस्टेबिलिटी मैं आपको बता रहा था, ये सम वॉट रिवर्सिबल है। अगर एग्रीगेशन हो जाए सिस्टम के अंदर तो आप इसको रिवर्स कर सकते हैं और and may be controlled by choosing a different surfactant system and controlling the ethical electrical potential of the system. तो जो लोग क्वेश्चंस करते थे पहले मेरे से कि हम लोग डेल्वो थ्योरी जो थी या जो इलेक्ट्रिकल डबल लेयर थी, क्या हम लोग इमल्शन के अंदर उसको डिस्कस करते हैं, तो यहाँ पे एक लाइन आ गई कि electrical potential of the system, तो इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल हमेशा इलेक्ट्रिकल डबल लेयर के अंदर ही आता है। होती है कि एग्रीगेशन को आप मिनिमाइज़ कर सकते हैं by carefully adjusting the electrical potential और uh, अच्छे तरीके से एजिटेशन के साथ आप एग्रीगेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो थर्ड कैटेगरी इसके अंदर आती है वो आती है कोआलेसेंस की। Fusion of droplets leading to decrease in their number, phase separation eventually occurs. अब कोआलेसेंस जो है इसमें और एग्रीगेशन में एक बहुत मेजर फ़र्क है, और वो मेजर डिफरेंस ये है कि इन एग्रीगेशन इंडिविजुअल पार्टिकल्स जो हैं वो अपने आप को बिहेव करते हैं एज इंडिविजुअल, दो वो साथ जुड़ जाते हैं लेकिन फ्यूज़ नहीं करते। कोआलेसेंस के अंदर उनकी बाउंड्रीज़ ख़त्म हो जाती हैं और वो फ्यूज़ हो जाते हैं आपस में, और नंबर ऑफ़ पार्टिकल्स कम होना शुरू हो जाते हैं। अगर पहले दस नंबर ऑफ़ पार्टिकल्स थे तो अब दो रह जाएंगे, दो उन दोनों का साइज़ बहुत बड़ा होगा लेकिन वो दो के तौर पे बिहेव करेंगे, दस के तौर पे बिहेव नहीं करेंगे। Whereas as far as the aggregation was concerned तो वहाँ पर दस पार्टिकल्स थे, वो दस की तरह ही बिहेव करेंगे, दो वो साथ जुड़ जाएंगे। ठीक है जी, तो ये कोआलेसेंस है और कोआलेसेंस जो है वो रिवर्सिबल नहीं होती और इसकी वजह से अल्टीमेटली फेज़ इन्वर्जन जो है वो हो जाता है और ऐसा इमल्शन जो है जिसमें कोआलेसेंस हो उसको आप वापस ठीक नहीं कर सकते। तो ये थी हमारे पास स्टेबिलिटी ऑफ द इमल्शन। अब इसके साथ साथ कुछ हमारे पास असेसमेंट है, assessment of the emulsion shelf life. Stability के बाद जब हमने स्टेबिलिटी के तीन पैरामीटर्स पढ़ लिए, अब हमें ये कैसे पता लगेगा कि हमारा इमल्शन जो है वो इनमें से किसी कैटेगरी के अंदर तो नहीं जा रहा, या इसमें से कोई क्रीमिंग तो नहीं हो रही, फेज़ इन्वर्जन तो नहीं हो रही, या कोआलेसेंस तो नहीं हो रही, या एग्रीगेशन तो नहीं हो रही। तो उसके लिए ज़रूरी है असेसमेंट करना। तो what is acceptable emulsion shelf life, what is the, कुछ क्वेश्चंस हैं जब हम लोगों ने उसकी असेसमेंट परफॉर्म करनी होती है तो हमने ये क्वेश्चन अपने आप से करने होते हैं। पहला हमारे पास क्वेश्चन जो है वो ये है कि जी what is the acceptable emulsion shelf life and what is the predictability predictable emulsion indicator of shelf life. Final evaluation of the emulsion should be conducted in the container that will be used commercial. अच्छा जी, असेसमेंट का हम लोग डिस्कस कर रहे थे।
Emulsion should be conducted in the container that will be used commercially. हमने जब भी अपने इमल्शन की एवेल्युएशन परफॉर्म करनी है तो फाइनल स्टेज पे जाकर परफॉर्म करनी है। इसका मतलब ये है कि आपने इमल्शन मैन्युफैक्चर कर लिया, मैन्युफैक्चर करने के बाद आपने उसको पैक कर लिया, पैक करने के बाद उसको सील कर लिया, सील करने के बाद अब आप इस पर टेस्ट परफॉर्म करेंगे बिकॉज ये वो फाइनल फॉर्म है जिसमें इसने मार्केट में जाना है और शेल्फ पे जाकर जब तक ये यूज़ नहीं होता इसने वहाँ पे पड़े रहना है। नो क्विक मेथड, इसमें कोई क्विक मेथड नहीं है डिटरमिन करने का, टाइम कंज्यूमिंग मेथड है। To speed up the stability studies two approaches can be used. Place the emulsion under some sort of stress. Seek a test parameter that is more sensitive for determination of instability than mere microscopic observation. अच्छा, अब स्टेबिलिटी आपने पढ़ी होगी, long term stability, short term stability, accelerated stability, तो कोई इसका फास्ट मेथड नहीं है, ठीक है, अनलेस अनटिल आप एक अनड्यू स्ट्रेस में से अपने इमल्शन को गुजारें या उस पर किसी सॉर्ट किसी सॉर्ट ऑफ कोई स्ट्रेस उसके ऊपर अप्लाई करें, या दूसरा कोई ऐसा पैरामीटर आप ढूंढ लें उसके अंदर से जो उसकी इंस्टेबिलिटी को एक्सप्लेन करे, ठीक है। तो there are basically two approaches. पहली अप्रोच है both approaches may be faulty, ठीक है, लेकिन अप्रोच है may eliminate many good emulsions because of excessive artificial stress, only eliminate those emulsion that are extremely poor unless the parameter correlate with the shelf life. तो दो पैरामीटर्स आपको भी बताए, पहला पैरामीटर बताया कि जी स्ट्रेस दे और दूसरा बताया कोई ऐसा पैरामीटर ढूंढ लें। तो इसका रिजल्ट ये निकलता है कि आप इतनी ज़्यादा स्ट्रेस दे देते हैं कि जो सही इमल्शन है जिसने आमतौर पर सही रहना है वो भी ख़राब हो जाता है, ठीक है, या ऐसा कोई पैरामीटर आप चूज़ कर लेते हैं जो पैरामीटर का रिजल्ट किसी भी इमल्शन में ठीक नहीं आता। तो ये कोई वो कहते हैं ना कि ये तुक्का ही है, इसमें आ, कोई प्रॉपर ये वे नहीं है। तो जनरली अगर आप बात करें स्ट्रेस की तो स्ट्रेस में तीन पैरामीटर्स आते हैं, ageing and temperature, centrifugation and agitation. इन तीन के ऊपर आप अपने इमल्शन की स्टेबिलिटी को चेक करते हैं। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, स्ट्रेस के अंदर हमारे पास एजिंग एंड टेम्परेचर, सेंट्रीफ्यूगेशन और एजिटेशन, ये तीन मेथड्स आते हैं। जहाँ तक बात है आपकी एजिंग की, तो एजिंग के अंदर routinely shelf life of product are determined by placing them under temperature higher than normal encountered for varying periods. अच्छा, अब एजिंग जो है बेसिकली जब इमल्शन बनेगा तब से लेके एंड तक, जब तक वो यूज़ नहीं होता, वो ग्रेजुअली बूढ़ा होता जा रहा है, ये शेल्फ पे पड़ा हुआ पुराना होता जा रहा है। तो ये पुराने होने में इमल्शन क्योंकि उसको स्टेबल किया गया है by the use of emulsifying agents, तो देयर आर चांसेस कि कुछ इमल्सिफाइंग एजेंट्स जो हैं उनकी क्वालिटीज़ चेंज हो जाए और चेंज होने की वजह से वहाँ पे कोई क्रीमिंग, कोई कोalescence, कोई एग्रीगेशन जो है, जो है वो डेवलप हो जाए, ठीक है। यही चीज़ यहाँ पे है कि ये रूटीनली शेल्फ लाइफ जब प्रोडक्ट को रखते हैं तो वो बेसिकली एक शेल्फ लाइफ स्टडी चल रही होती है उसके ऊपर।
टेम्परेचर बढ़ाने से अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं, increase temperature concept of Arrhenius equation is of no use in emulsion. अगर आपको याद हो तो हमने आरहेनियस इक्वेशन भी डिस्कस की थी, दो के K is equal to A E minus A minus E A over R T थी। तो इसके अंदर भी वो कहता है कि जी जो आरहेनियस इक्वेशन है वो it is of no use in emulsion, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर भी हमने देखा था कि जी effect of temperature on different जो आपकी प्रेपरेशन है वो आरहेनियस एक्सप्लेशन एक्सप्रेशन से हम लोग एक्सप्लेन करते हैं। तो यहाँ पे कहता है इमल्शन में इसका कोई uh, काम नहीं है, और उसका कोई काम क्यों नहीं है वो भी बताएगा आपको। Arrhenius equation state that 10 degree centigrade increase in temperature double the rate of chemical reaction. अब आरहेनियस इक्वेशन ये कहती है कि अगर आप सिस्टम के अंदर फॉर एग्जांपल एक रिएक्शन है वो 50 डिग्री सेंटीग्रेड पे प्रोसीड करता है और प्रोसीड करके डबल जो रिएक्टेंट से डबल प्रोडक्ट बनता है, से अगर फाइव रिएक्टेंट्स हैं तो प्रोडक्ट दस बन रहा है फिफ्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो वो ये कहते हैं कि अगर फाइव ही रिएक्टेंट हो लेकिन टेम्परेचर जो है उसको आप टेन डिग्री बढ़ा दें, मीन्स फिफ्टी से बढ़ा के सिक्सटी पे ले जाएं तो प्रोडक्ट ट्वेंटी बन जाएंगे। ये कहती है Arrhenius equation. But in case of emulsion it is recognized that change in temperature bring into play new reactions. अभी लेकिन जैसे मैंने बताया कि आरहेनियस इक्वेशन नहीं लगती इमल्शन के ऊपर, क्यों नहीं लगती? Because जैसे ही आप टेम्परेचर को बढ़ाते हो for the case of emulsion, वहाँ पे कुछ नए रिएक्शंस डेवलप हो जाते हैं और हमें ये पता है कि इमल्शन जो है वो थर्मोडायनामिकली अनस्टेबल सिस्टम है, तो वो नए रिएक्शन उसको अनस्टेबिलिटी की तरफ ले जाते हैं रादर के ज़्यादा इमल्शन बने। Emulsion with unrealistic increased temperature meaning less results. Emulsion will be stable, is stable at 40 to 50 45 degree centigrade but cannot tolerate excess of 55 to 60 degree centigrade. Fatima question कर रही है जी, during emulsion preparation temperature increase temperature होने से इंटरफेशियल टेंशन कम होती है, तो आरहेनियस आफ्टर प्रिपरेशन की बात करता है। बेटा टेम्परेचर बढ़ने से एनर्जी ऑफ द पार्टिकल बढ़ती है, वो फुदकना शुरू कर देता है और जितना ज़्यादा पार्टिकल फुदकेगा, जितना ज़्यादा वो मूव करेगा, जितनी उसकी जो ट्रांसलेशन और रोटेशनल मूवमेंट्स बढ़ेंगी, उतनी इंटरफेशियल टेंशन रिड्यूस होगी। ये एक बात है। आरहेनियस ये कहता है जनरली जब टेम्परेचर बढ़ाओ तो रिएक्शन बढ़ जाता है, ठीक है, जब टेम्परेचर बढ़ाएं तो रिएक्शन बढ़ जाता है, लेकिन इमल्शन केस में टेम्परेचर बढ़ाएं तो रिएक्शन जो बढ़ता है उससे जो प्रोडक्ट बनता है वो कम हो जाता है बजाय ज़्यादा होने से, ठीक है। वो ये कहते हैं कि दोनों केसेस में आरहेनियस इक्वेशन ये कहती है कि टेम्परेचर बढ़ाओ रिएक्शन बढ़ेगा। आम प्रोडक्ट में रिएक्शन बढ़ के प्रोडक्ट डबल हो जाता है, इमल्शन में रिएक्शन बढ़ के प्रोडक्ट कम हो जाता है।
In the view of these problems, shelf life cannot be predicted by uh, studying emulsion at high temperatures in excess of 50 degree centigrade for a short period of time. Useful mean in studying shelf life between two cycling temperatures extremes should be avoided and it is conducted between 4 degree centigrade to 45 degree centigrade. आम तौर पे हम लोग जब स्टेबिलिटी लगाते हैं किसी प्रोडक्ट की, हम लोग ये कहते हैं कि जी हम एक्सेलरेटेड स्टेबिलिटी स्टडीज़ करेंगे, तो उस प्रोडक्ट के अंदर हम लोग क्या करते हैं कि उसको सेफ्टी कैबिनेट में रखते हैं, स्टेबिलिटी चैम्बर में रखते हैं और सर्टन टाइम स्पैन के लिए टेम्परेचर को और प्रेशर को बढ़ा देते हैं, जो डिपिक्ट करता है कि जी हमने से अगर पंद्रह दिन के लिए काम किया है तो इंक्रीज टेम्परेचर और इंक्रीज प्रेशर से, जो कि ऑब्वियसली एक नोटेड वैल्यूज़ होती हैं लिटरेचर में दी गई हैं, वो थ्री मंथ्स को या सिक्स मंथ्स को डिपिक्ट करता है। इमल्शन का टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो वो ख़राब हो जाएगा, इसलिए इमल्शन को एक्सेसिव टेम्परेचर पे स्टडी आप नहीं कर सकते, तो एक्सेलरेटेड स्टेबिलिटी टेस्टिंग का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जिस टेम्परेचर पे इसको स्टडी कर सकते हैं वो टेम्परेचर जो है हमारे पास वो दो तरह का टेम्परेचर है। पहला टेम्परेचर है मिनिमम फोर और मैक्सिमम फोर्टी फाइव, मीन्स फोर से फोर्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड के अंदर रहते हुए आप एक्सेलरेटेड स्टेबिलिटी स्टडीज़ परफॉर्म कर सकते हैं। और आम तौर पे वो एक्सेलरेटेड नहीं होती, वो ये है कि जहाँ पे आम प्रोडक्ट को आप पंद्रह दिन में स्टडी कर सकते हो, इसके लिए आपको तीन माह चाहिए होते हैं स्टडी करने के लिए। Normal ageing of emulsion results in coalescence and creaming, couple of increased temperature become thinner and with decreasing temperature become thicker, can be thick if the emulsion is not agitated. Freezing can damage the emulsion more than heating. Solubility of emulsion agent in both phases is more sensitive to freezing than heating. तो यहाँ पे कहता है कि जी हीटिंग से ज़्यादा जो इमल्शन ख़राब होता है वो होता है आपका, हीटिंग से ज़्यादा इमल्शन आपका फ्रीजिंग से ख़राब होता है, ठीक है। तो इस वजह से जो भी हमने टेम्परेचर साइकिल्स वहाँ पे लेके जाने हैं for this testing of the emulsion, उनको हमें कंट्रोल करना चाहिए पड़ेगा और उसको लेके आना पड़ेगा फोर डिग्री सेंटीग्रेड से फोर्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड तक। सेकंड हमारे पास जो ये था आपका पहला पैरामीटर जिसको हमने अभी डिस्कस किया, ये था ageing and temperature. Second parameter जो है हमारे पास वो कहलाता है सेंट्रीफ्यूगेशन। सेंट्रीफ्यूगेशन के केस में shelf life under normal storage condition can be predicted by observing creaming and coalescence. Basically creaming and coalescence जो है ये with the passage of time her emulsion के अंदर होती है। अगर आप उसको शेक करें तो चांसेस होते हैं शायद ख़त्म हो जाए, ठीक है। क्रीमिंग तो ख़त्म हो जाती है टू सम एक्सटेंट, अगर फाइनल क्रीमिंग नहीं हुई तो शायद कुछ फ़र्क पड़ जाता है आपके सिस्टम के अंदर। तो बेसिकली जो सेंट्रीफ्यूगेशन है ये डिपेक्ट करती है फोर्स ऑफ ग्रेविटी को।
कि अगर आपने एक इमल्शन को रखा है एक साल में जितनी फोर्स ऑफ ग्रेविटी उस पर लगनी और क्रीमिंग होनी है वही फोर्स ऑफ ग्रेविटी आप सेंट्रीफ्यूगेशन पे उससे पाँच मिनट के अंदर या दस मिनट के अंदर स्पेसिफिक स्पीड के ऊपर आप अप्लाई कर सकते हैं और देख सकते हैं कि एक साल अगर ये पड़ा रहता शेल्फ पे तो क्या इफेक्ट आना था इन फाइव टू टेन मिनट्स। ठीक है, ये काम आपकी सेंट्रीफ्यूगेशन करती है। तो स्टोक्स लॉ आपको पता है सेंट्रीफ्यूगेशन के अंदर इफेक्ट करता है। इंक्रीज सेंट्रीफ्यूगेशन से इंक्रीज फोर्स ऑफ ग्रेविटी मिलती है और उसकी वजह से आपको पता लगता है कि आपका इमल्शन जो है वो हाई फोर्स ऑफ ग्रेविटी के ऊपर या long term force of gravity जब उस पर अप्लाई उतरेगी तो उसका क्या इफेक्ट आएगा with respect to coalescence and creaming. Beecher's proposal of centrifugation. Beecher's एक साइंटिस्ट है, वो कहता है जी Becher's indicate that centrifugation at 3750 revolutions per minute for 10 uh, seconds in 10 centimeter radius centrifuge for 5 hours, effect of gravity for about 1 year. अगर आप एक सेंट्रीफ्यूज लें जिसका रोटेटिंग रेडियस जो है वो 10 सेंटीमीटर हो और उसको आप सेट करें 3750 आरपीएम्स के ऊपर और पाँच घंटे तक उसको चलाएं तो ये एक साल की ग्रेविटी के बराबर है। मींस आपने वन ईयर की स्टडी परफॉर्म कर ली है ग्रेविटी की। अगर आप ये पैरामीटर अप्लाई करें, सेंट्रीफ्यूग लें जिसका रोटेटिंग रेडियस टेन सेंटीमीटर हो, रेवोल्यूशन पर मिनट थर्टी सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी हो और फाइव आवर्स तक आप इसको अगर यूज़ चलाते हैं मशीन को, तो इमल्शन के ऊपर या आपके प्रोडक्ट के जो आपने उसके अंदर ऐड किया हुआ है उस पर एक साल की ग्रेविटी का इफ़ेक्ट पड़ेगा। ठीक है जी। फिर आती है जी ultra centrifugation of emulsion. Result from ultra centrifugation twenty five, ultra centrifugation जो है उसकी उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, twenty five thousand R P M can produce effects which are generally not observe under normal ageing. तो आप अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन करने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल एजिंग में कभी भी अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन वाला इफेक्ट नहीं आता, क्योंकि यहाँ पे वो कहता है जी twenty five thousand R P M पे अगर मूव करेंगे तो इमल्शन वैसे ही ख़राब हो जाएगा। ठीक है, तो जो मैंने आपको बीचर्स का प्रपोजल दिया है वो बेस्ट प्रपोजल है अगर आपने स्टेबिलिटी स्टडीज़ जो हैं वो परफॉर्म करनी है। जो हमारे पास पहला था पैरामीटर जिसमें हमने स्ट्रेस की कंडीशन की बात की थी, स्ट्रेस के अंदर तीन हमने पढ़ी हैं, अभी दो पढ़ी हैं, तीन पढ़ेंगे। पहला है एजिंग एंड टेम्परेचर, ये स्ट्रेस के अंदर आता है। दूसरा है सेंट्रीफ्यूगेशन और तीसरा अब हम डिस्कस करेंगे agitation. Emulsion droplets exhibit Brownian motion. Brownian motion का आप सबको पता है। No coalescence due to this Brownian motion. Simple mechanical agitation can contribute to the energy which, uh, with which two droplets impinge upon each other. Excessive agitation of an emulsion or excessive homogenization may interfere with the emulsion formation. Conventional emulsion may deteriorate from gentle rocking on a reciprocating. अब हमने ये पढ़ा है कि जब इमल्शन को बनाना है तो हमें एजिटेट करना है, उसको ट्रिचुरेट करना है। जब इमल्शन बन जाएगा, इमल्शन बनने के बाद जो इंडिविजुअल पार्टिकल है वो ब्राउनियन मोशन में होता है और वह एक दूसरे से दूर भागते हैं।
उस केस में अगर आप बार बार एजिटेशन करें, एक सर्टन पैटर्न पे एजिटेशन करते रहें करते रहें, तो देयर आर चांसेस कि ड्रॉपलेट एक दूसरे के ऊपर बार बार टकराए और इस टकराने की वजह से देर आर चांसेस कि वो आपस में जुड़ के कोalescence दे दें। सो एजिटेशन बी इटसेल्फ, ये एजिटेशन किसको डिपिक्ट कर रही है? ये मूवमेंट ऑफ इमल्शन को, या इस केस में कि ट्रांसपोर्टेशन को डिपिक्ट कर रही है कि इंडस्ट्री से गाड़ी के ऊपर इमल्शन शॉप पे, रिटेल Pharmacy पे किया, रिटेल Pharmacy पे पड़ा रहा, कभी हिला कभी उठाया रख दिया, फिर हिला, फिर वहाँ से किसी बंदे ने परचेज़ किया, गाड़ी पे घर ले आया, रक्शे पे ले आया, रक्शा भी हिल हिल के जा रहा था, वो हिलता रहा। तो ये सारी चीज़ें जो है इमल्शन के ऊपर, ये बेसिकली एजिटेशन है। तो क्या एजिटेशन से क्रीमिंग होती है या नहीं होती, ये भी एक स्ट्रेस फैक्टर है। तो देयर वर टू मेथड्स जिससे आप स्टेबिलिटी ऑफ इमल्शन को चेक कर सकते हो, असेस कर सकते हो। फर्स्ट मेथड जो था दैट वाज स्ट्रेस रिलेटेड, जिसमें हमने देखा ageing and temperature, centrifugation and agitation. जो सेकंड था वो था कोई डिफरेंट पैरामीटर ढूंढें जिससे आप उसकी स्टेबिलिटी को चेक कर सकें। सी का test parameter that is more sensitive for deterioration of of instability than mere microscopic observation. तो जो सेकंड हमारे पास यहाँ पे पैरामीटर आता है वो आता है केमिकल पैरामीटर, और इस केमिकल पैरामीटर को हम लोग इंशाल्लाह अपने नेक्स्ट लेक्चर में इसको डिस्कस करेंगे, जो कि।